हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Facebook Messenger lead generation ads हम कैसे बना सकते हैं और Facebook Messenger का यूज़ करके Facebook Messenger पर आप कैसे लीड जनरेट कर सकते हैं। लास्ट वीडियो के अंदर हमने देखा था कि हम लीड जनरेशन कैसे करते हैं, लेकिन इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर मैं फेसबुक जो मैसेंजर है उसके लिए हम लीड कैसे जनरेट करेंगे, जो कंप्लीट प्रोसेस है मैसेंजर के ऊपर कैसे हम ऑटोमेटेड चैट बनाएंगे, कंप्लीट जो लीड है वो कैसे आएंगी, वो सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कुछ ऐसी आपकी ऐड बनेगी, जैसा कि जैसे ही user send button send send message के ऊपर क्लिक करेगा तो वो हमारे मैसेंजर के अंदर ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर उसे एक फॉर्म दिखाई दे, सबसे ऊपर एक, एक टेक्स्ट, एक मैसेज आएगा उसके पास में। उसके बाद में फिर हम एक क्वेश्चन पूछेंगे, are you looking for solar, yes और नो, यानी कि हम जो लीड है उनको फिल्टर करेंगे, कौन सी सिटी में वो रहते हैं, इसके साथ ही उनकी सोलर कैपेसिटी, वो कौन सी सोलर, कितनी सोलर कैपेसिटी की वो लगवाने वाले हैं, और उसके बाद में हम मोबाइल नंबर पूछेंगे और लास्ट में हम उनको एक thank you message भी सेंड करेंगे, जो कि कंप्लीट हमारा ऑटोमेटेड होगा और मैसेंजर के ऊपर हमें ये लीड जो है ये मिल जाएंगी। तो कुछ ऐसा आपका जो ऐड है, अब आप अपनी किसी भी इंडस्ट्री के लिए जो भी आपकी सर्विसेज हैं अलग-अलग जगह हमारा ऐड कैसा दिखाई देगा आप देख सकते हैं। तो इस टाइप से जो ऐड है, जो Facebook Messenger का लीड जनरेशन का ऐड है, वो हम कैसे बनाएंगे। तो इन दोनों टैब को मैं क्लोज कर देता हूं और अब हम आते हैं अपने एड्स मैनेजर के अंदर। अगर आप पहली बार फेसबुक एड्स रन कर रहे हैं तो ऑलरेडी मैंने फेसबुक एड्स के ऊपर फेसबुक एड्स हम कैसे बना सकते हैं, फेसबुक एड कैसे काम करते हैं, लीड जनरेशन के एड कैसे होते हैं, तो वो सारी चीज़ें मैंने ऑलरेडी बता रखी हैं। उन वीडियोज़ के जो लिंक हैं वो मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा। आप facebook lead generation की जो इंस्टेंट फॉर्म के थ्रू या फिर जो एक बेसिक जो आपको नॉलेज की रिक्वायरमेंट है वो सभी ज़रूरी हैं, वो आप डिस्क्रिप्शन से लिंक है वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर मैं ब्रीफ में बताऊं, फेसबुक के ऊपर ऐड चलाने के लिए हमारे पास में फेसबुक का अकाउंट होना चाहिए, इसके साथ ही फेसबुक पेज होना चाहिए और हमारे पास में एक ऐड अकाउंट होना चाहिए। तो हमें पेज आपको ऑलरेडी पता होगा, नाइन डॉट्स के ऊपर हम क्लिक करते हैं, हो सकता है नाइन डॉट आपको यहाँ पे दिखें या फिर आप यहाँ पर जो ऑप्शन है ये आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। सी मोर के ऊपर क्लिक करेंगे तब भी आपको मिल जाएंगे और यहाँ पर आपको पेज का ऑप्शन यहाँ मिल जाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके साथ ही अगर हम नीचे स्क्रॉल करते हैं तो एड्स मैनेजर का ऑप्शन भी हमें यहाँ पर दिख जाता है, जहाँ से हम अपने एड्स मैनेजर के ऊपर आ सकते हैं। तो हम यहाँ पर अपने एड्स मैनेजर मैंने ऑलरेडी ओपन कर रखा है। नया ऐड बनाने के लिए हमें क्रिएट के ऊपर क्लिक करना होता है।
जैसे ही हम क्रिएट के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो हमारा ऐड है उसके बनने की प्रोसेस आ जाएगी। अकाउंट की इन्फॉर्मेशन है कुछ, इसको मैं इग्नोर कर देता हूँ। स्क्रॉल करके हम नीचे आते हैं। उसके बाद में हमें चूज़ करना है कैंपेन का ऑब्जेक्टिव। कैंपेन ऑब्जेक्टिव का सिंपल मीनिंग है, यानी कि हमें कैंपेन का गोल चूज़ करना है, यानी कि जो हम ऐड चलाना चाहते हैं, जो मैसेंजर लीड जनरेशन हम करना चाहते हैं, उसका जो गोल है वो हमारा क्या है, यानी कि हमारा सिंपल गोल है कि हम मैसेज के थ्रू लीड जनरेट करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर अपना जो कैंपेन ऑब्जेक्टिव चूज़ करेंगे वो हम लीड चूज़ करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, जैसे ही मैंने लीड के ऊपर क्लिक किया, यहाँ पर कुछ और ऑप्शन यहाँ पर आ जाते हैं जो कि हम नेक्स्ट लेवल के ऊपर देखने वाले हैं। तो मैंने लीड चूज़ किया, उसके बाद में हम आते हैं कंटिन्यू के ऊपर। जैसे ही कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं तो हमारे ऐड की बनने की प्रोसेस है, जो हमारा कैंपेन है वो हमारा यहाँ पर बनना स्टार्ट हो गया। अब हमारे कैंपेन लेवल की सेटिंग्स हैं जो कि हम यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे ऊपर अपने कैंपेन का नेम डालना है, जिस भी पर्पज़ के लिए या फिर जिस इंडस्ट्री के लिए, जिस क्लाइंट के लिए आप ऐड रन करते हैं, आप यहाँ पर नेम डाल सकते हैं। स्पेशल एड कैटेगरीज के अंदर अगर आपका ad special ad special ad categories के अंदर आता है तो आपको यहाँ पर चूज़ करना है, वरना नहीं करना है। अगर आपका एड क्रेडिट से रिलेटेड है, एम्प्लॉयमेंट, हाउसिंग या फिर सोशल इश्यूज या फिर इलेक्शन से रिलेटेड है, तभी आपको ये चीज़ें सेलेक्ट करनी है, अदरवाइज नहीं करनी है। तो आप, मैं यहाँ पर चूज़ नहीं करूँगा। बाइंग का जो ऑप्शन है वो हमारा ऑप्शन ही रहेगा। लीड का कैंपेन जो ऑब्जेक्टिव है वो हमें लीड ही रखना है। उसके बाद में हमें स्क्रॉल करना है। ए बी टेस्टिंग हम नहीं करेंगे। एडवांटेज कैंपेन बजट भी मैं ऑफ ही रहने देता हूँ। उसके बाद में हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे ही नेक्स्ट के ऊपर आते हैं तो जो हमारा ऑप्शन है ये आ जाते हैं। सबसे ऊपर हमें एडसेट का नेम डालना है। अब इस यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम मैसेंजर का जो कैंपेन है वो बनाना चाहते हैं, तो जो इसको मैं जो नेम है इसके नेम को मैं कर देता हूँ messenger, messenger lead ad set. तो हम मैसेंजर के थ्रू लीड जनरेट करना चाहते हैं तो इसका नेम मैंने मैसेंजर डाल दिया है। उसके बाद में हमें जो conversion की लोकेशन है उसको सेलेक्ट करना ज़रूरी है, यानी कि हम लीड कहाँ पर जनरेट करेंगे, हमें जनरेट कहाँ पर करनी है, मैसेंजर के ऊपर। इंस्टेंट फॉर्म के ऊपर ऑलरेडी मैंने एक ट्यूटोरियल बना रखा है, वो ट्यूटोरियल आप चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं मैसेंजर चूज़ करता हूँ। इसके साथ आप इंस्टेंट फॉर्म या फिर मैसेंजर चूज़ कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल हम इस वीडियो के अंदर मैसेंजर के ऊपर जो लीड जनरेशन का कैंपेन है जो हमारा बनेगा उसको हम देखेंगे। तो मैसेंजर हमें चूज़ करना है। उसके बाद में हम स्क्रॉल करके नीचे आते हैं। जो परफॉर्मेंस का गोल है वो हमारा ऑप्टि, ऑप्टि, जो फेसबुक ऑप्टिमाइज करेगा हमारे ऐड को, वो करेगा मैक्सिमाइज लीड के लिए, यानी कि हमें जो रिक्वायरमेंट है वो मैक्सिमम लीड्स जो फेसबुक जो कोशिश करेगा वो मैक्सिमम लीड्स लाने की कोशिश करेगा और ऐसे ही हम लोगों को हमारी ऐड को दिखाएगा। उसके बाद में हमें फेसबुक पेज को सेलेक्ट करना है। यहाँ से हम जो भी हमारा फेसबुक पेज है उसको हम यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं।
तो यहाँ पर मैं इस पेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में हमें नीचे स्क्रॉल करना है। बिड कंट्रोल के ऑप्शन को भी आपको ये ऑप्शनल है तो इसको आप हम यूज़ नहीं करेंगे। स्क्रॉल करते हैं, उसके बाद में हमें बजट ऐड करना है। हमें डेली बजट ऐड कर सकते हैं या फिर लाइफ टाइम बजट हम ऐड कर सकते हैं, वो हमारी चॉइस है। जितना बजट आप ऐड करना चाहते हैं उसी के अकॉर्डिंग आप ऐड कर सकते हैं। अगर आप स्टार्टिंग के अंदर हैं तो आप पाँच सौ, सात सौ, हज़ार रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं। स्टार्ट डेट के अंदर हम स्टार्ट डेट डालेंगे, एंड डेट यानी कि कब से कब तक हमें ऐड को चलाना है वो हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन आता है ऑडियंस, यानी कि हमें कौन सी ऑडियंस को ऐड दिखानी है, ऑडियंस कैसे सिलेक्ट करनी है, इसका जो डिटेल के अंदर वीडियो है वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। ब्रीफ में मैं आपको अभी यहाँ पर बता देता हूँ। तो ऑडियंस हमारी जो भी हमारा प्रोडक्ट है उसके अकॉर्डिंग हमें ऑडियंस को सिलेक्ट करना है। जैसा भी हमारा प्रोडक्ट है, अगर पेरेंट्स के लिए है, स्टूडेंट्स के लिए है, या फिर कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स के लिए है, या फिर वर्किंग पीपल के लिए है, या फिर किसी पर्टिकुलर जो एरिया के अंदर लोग रहते हैं उनके लिए है, या फिर वुमेन के लिए है, या फिर आप किसी भी तरह की जो ऑडियंस है आपकी उनको हम सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास में लोकेशन का ऑप्शन आता है। तो जिस भी लोकेशन के अंदर आप अपनी ऐड को दिखाना चाहते हैं यहाँ पर हम लोकेशन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में हम स्क्रॉल करके नीचे आते हैं, यहाँ पर लोकेशन के कुछ और ऑप्शन भी आपको मिलते हैं। ऐसे लोग जो इस एरिया के अंदर रहते हैं या फिर इस एरिया के अंदर थे, और ऐसे लोग जो इस एरिया के अंदर रहते हैं, तो हम यहाँ पर इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं, ऐसे लोग जो यहाँ पर रहते हैं। अब मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ, एज, एज ग्रुप यानी कि कौन से एज ग्रुप को आप ऐड दिखाना चाहते हैं, किस एज ग्रुप को आप ऐड दिखाएंगे, तो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। यानी कि मैं ऐड दिखाऊंगा 20 से लेकर हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं 40, 35 कर सकते हैं, 30 कर सकते हैं। यानी कि जो मेरा प्रोडक्ट है वो यंग पीपल के लिए है, तो मैं क्या करूँगा, अपनी एज, जो एज ग्रुप है उसको उसी के अकॉर्डिंग सेट करूँगा। दोनों अगर हमारा वुमेन के लिए है तो हम यहाँ पर वुमेन सेलेक्ट करेंगे, अगर मेन के लिए है तो हम यहाँ पर मैन सेलेक्ट कर लेंगे। जो हमारा प्रोडक्ट है, मैं मान लेता हूँ कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो मैन के लिए है और वो जो है वो एक हमारी स्मार्ट वॉच है। तो अब हम ऐसे यहाँ पर जो डिटेल टारगेटिंग है, अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ऐसे प्रोडक्ट, ऐसे लोगों को हमें ऐड दिखाना है जो कि उस ऐड को इंगेज करें, उस पर, उस ऐड जो भी हम प्रोडक्ट ऑफर कर रहे हैं या फिर हम जिस पर्पज़ के लिए लीड जनरेट कर रहे हैं उसके लिए वो एप्लीकेबल हों। तो यहाँ पर हमें सिलेक्ट ऐसी ऑडियंस को हमें यहाँ पर सिलेक्ट करना है। ऑडियंस को हम डेमोग्राफिक इंटरेस्ट और बिहेवियर के बेस के ऊपर सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर डाल सकते हैं कि किसी की एनिवर्सरी आने वाली है या फिर किसी का बर्थडे आने वाला है या फिर कोई पेरेंट्स है। जैसे कि अगर हम रियल इस्टेट की बात करें तो जो न्यू पेरेंट्स होते हैं यानी कि जिनके छोटे बच्चे होते हैं, हम यहाँ पर ये मान सकते हैं कि जिनके एक साल से लेकर पाँच साल या फिर दस साल तक के बच्चे होते हैं, ऐसे लोग ज़रूर हाउस लेने की प्लानिंग कर रहे होंगे। या फिर वो करते होंगे। तो यहाँ पर हम ऐसे पेरेंट्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। वहीं पर अगर मान लीजिए हम ऐसे अगर किसी टॉयज़ वगैरह को हम सेल करते हैं, फिर किड से रिलेटेड जो हमारे प्रोडक्ट हैं उनके लिए भी हम पेरेंट्स को टारगेट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए हम किसी बर्थडे के लिए, अगर मान लीजिए मेरा बिजनेस सेलिंग केक, केक वगैरह का है, तो हम ऐसे लोगों को ऐड चला सकते हैं जिनका बर्थडे जनवरी के अंदर आएगा या फिर दिसंबर के अंदर आएगा। तो इस टाइप से हम ऐड की टारगेटिंग कर सकते हैं। जो ऑडियंस है वो आप किसी भी बेसिस के ऊपर, अगर मान लीजिए मैं चाहता हूं कि ऐसे लोगों को हम ऐड दिखाएं जो लग्जरी प्रोडक्ट्स के अंदर या फिर जो लग्जरी कंटेंट है उसके अंदर इंटरेस्टेड हों, तो उनको हम सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी के साथ हम एक्सक्लूड या फिर जो नैरो ऑडियंस का फीचर है उसको यूज़ कर सकते हैं, यानी कि अपनी ऑडियंस को फिल्टर करने के लिए एक कंडीशन लगा सकते हैं कि जिनका इंटरेस्ट लग्जरी ऑडियंस के अंदर भी है। इसके साथ साथ अगर हम नैरो करते हैं तो यहाँ पर एक एंड का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, यानी कि जो लग्जरी ऑडियंस के अंदर तो जो लग्जरी लाइफस्टाइल है उसके अंदर तो वो इंटरेस्टेड है ही है, इसके साथ साथ जो वो यूज़र हैं वो हमारे आईफोन के अंदर भी इंटरेस्टेड होने चाहिए। जैसे कि अगर मान लीजिए आप आईफोन का कवर सेल करते हैं तो ऐसे लोग जो लग्जरी लाइफस्टाइल के अंदर भी इंटरेस्टेड हैं उसके साथ ही आईफोन के अंदर भी इंटरेस्टेड हैं, या फिर वो आईफोन सिक्स एस के अंदर इंटरेस्टेड हैं, उसके यहाँ पर आपको इंटरेस्ट और बिहेवियर के ऑप्शन अलग-अलग दिखाई देंगे, तो इनको भी समझना ज़रूरी है। तो यहाँ पर बिहेवियर का मतलब है कि ऐसे लोग जो आईफोन, यानी कि जैसा कि आप सामने देख सकते हैं ओन्स आईफोन, यानी कि जिनके पास में आईफोन सेवन है, तो हम ऐसे लोगों को ऐड दिखाएंगे, हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं जो नैरो ऑडियंस है उसका यूज़ नहीं करूँगा। नैरो ऑडियंस के कॉन्सेप्ट को और ज़्यादा डिटेल में जानने के लिए आप एक प्लेलिस्ट है हमारी, उसको फॉलो कर सकते हैं ऑडियंस टारगेटिंग की, जो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर आप स्टार्टिंग के अंदर हैं तो आप भी नैरो ऑडियंस का यूज़ मत कीजिए, आप सिंपल जो भी आपके प्रोडक्ट हैं उनके अकॉर्डिंग यहाँ पर डाल के एक ऐड को रन करके देख सकते हैं। अगर आप और ज़्यादा डिटेल के अंदर सीखना चाहते हैं और एक अपनी ऐड को प्रॉपर चलाना चाहते हैं तब आपको ऑडियंस टारगेटिंग आना काफ़ी ज़रूरी है। उसके बाद में हम यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करते हैं। जैसे ही हम नीचे स्क्रॉल करते हैं हमारे पास में नेक्स्ट ऑप्शन आता है प्लेसमेंट का, यानी कि हमारी जो एड है वो कहाँ पर दिखाई जाएगी। कहाँ पर, कहाँ पर का मतलब है कि हमारी फेसबुक फीड के अंदर दिखाई जाएगी या फिर मैसेंजर के अंदर दिखाई जाएगी या फिर इंस्टाग्राम के अंदर दिखाई जाएगी या फिर स्टोरीज़ के ऊपर दिखाई जाएगी या फिर कहाँ पर दिखाई, जो भी प्लेसमेंट होती है फेसबुक की कहाँ पर दिखाई जाएगी। तो स्टार्टिंग के अंदर इसको आप एडवांटेज प्लस प्लेसमेंट आप रखिए, क्योंकि फेसबुक अपने अकॉर्डिंग अब हमारी ऐड को ऑप्टिमाइज़ करेगा और जहां से भी हमें रिजल्ट मिलेंगे, जिस भी प्लेसमेंट से हमें रिजल्ट मिलेंगे उस प्लेसमेंट के ऊपर फेसबुक हमें जो हमारी ऐड है उसको दिखा देगा। आप चाहें तो मैनुअल प्लेसमेंट भी यूज़ कर सकते हैं। अगर मान लीजिए हम अकेला फेसबुक को टारगेट करना चाहते हैं कि हम नहीं चाहते कि हमारी जो ऐड है वो इंस्टाग्राम के ऊपर जाए, क्योंकि मैसेंजर की हमारी ऐड है, तो हम चाहते हैं कि फेसबुक और मैसेंजर दोनों जगह हमारी ऐड दिखे, तो हम यहाँ पर दोनों ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। तो इसके अलावा फिर भी मैं सजेस्ट करूंगा कि आप स्टार्टिंग के अंदर हैं तो आप एडवांटेज प्लस कैंपेन जो प्लेसमेंट है उसी को सेलेक्ट कीजिए, और अगर आपके पास में डाटा है पुराना तो उसके अकॉर्डिंग आप जो प्लेसमेंट है उनको यूज़ कर सकते हैं।
हमने एडवांटेज प्लस जो प्लेसमेंट है उसको चूज़ किया। अब हम स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर हमें नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। हमने अभी तक कैंपेन की सेटिंग्स की, उसके बाद में जो हमारा मैसेंजर लीड एड का कैंपेन है, एड सेट की हमने सेटिंग की और अब हम नेक्स्ट लेवल के ऊपर आते हैं। जैसे ही हम नेक्स्ट लेवल के ऊपर आएंगे तो यहाँ पर हम अपना एड्स रेडी करेंगे, यानी कि जो हमारा एड है वो कैसे लोगों को दिखेगा, जो कैसा दिखेगा। तो यहाँ पर जो नेम है सबसे ऊपर मैं डाल देता हूँ, क्योंकि हम ये मैसेंजर लीड जनरेशन की एड बना रहे हैं। तो यहाँ पर हमने मैसेंजर डाला और स्क्रॉल करता हूँ मैं। यहाँ पर हमें अपना पेज सेलेक्ट करना है, इंस्टाग्राम अकाउंट हम सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ ही जो एड सेटअप है, अब हमें एड सेटअप करना है। जो एड का फॉर्मेट है वो हमारा क्या होगा, इमेज या फिर वीडियो की एड बनानी है या फिर कैराउजल की एड बनानी है। कैराउजल की एड्स का मतलब है एक स्क्रोलेबल इमेज या फिर वीडियोज़ यहाँ पर हो जाएंगी और लेफ्ट और साइड, लेफ्ट और राइट साइड में यूज़र उनको स्क्रॉल करके देख सकता है। तो यहाँ पर मैं सिंगल इमेज या फिर वीडियो को यूज़ कर, करता हूँ। और अब हम नीचे स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पर हमें एड्स क्रिएटिव अपलोड करना है। सबसे पहले मैं इसको डिलीट करता हूँ, जो भी यहाँ पर कोई फ़ोटो या फिर वीडियो डली है। और उसके बाद में ऐड मीडिया के ऊपर हमें क्लिक करना है और ऐड इमेज या फिर ऐड वीडियो, यानी कि जिस भी फॉर्मेट में हम ऐड बनाना चाहते हैं वही हम यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं चूज़ करता हूँ वीडियो को, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं हम। ओरिजिनल, ओरिजिनल हमें यूज़ करना है। अगर आप स्टोरीज़ के लिए अलग से ऐड रन करना चाहते हैं तो आप स्टोरीज़ के लिए अलग से फॉर्मेट में भी बना सकते हैं। उसके बाद में हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं, लेकिन जो स्क्वायर फॉर्मेट है वो हमारा ऑलमोस्ट हर जगह चल जाता है। उसके बाद में हमें फिर से डन के ऊपर क्लिक करना है और नेक्स्ट स्टेप में हम स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर हम स्क्रॉल करते हैं और प्राइमरी टेक्स्ट, यानी कि जो ऐड के ऊपर हमें दिखाई देता है, जो फोटो के ऊपर हमें दिखाई देता है, उसको हम प्राइमरी टेक्स्ट बोल लेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस फोटो के ऊपर जो टेक्स्ट दिखाई देगा आपने प्रीव्यू के अंदर देखा होगा। हम यहाँ पर जो प्राइमरी टेक्स्ट है वो ऑलरेडी मैंने लिखा हुआ है, तो इस प्राइमरी टेक्स्ट को मैं कॉपी करता हूँ। प्राइमरी टेक्स्ट को भी आप प्रॉपर रिसर्च के साथ में यूज़ कीजिए। रिसर्च करने के लिए आप फेसबुक एड्स लाइब्रेरी का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता फेसबुक एड्स लाइब्रेरी का तो प्लेलिस्ट को ज़रूर फॉलो कीजिए। और अब हम हेडलाइन चूज़ करते हैं, यानी कि जो हमारे जो बटन है उसके साथ में जो हेडलाइन दिखाई देगी वो हेडलाइन कौन सी होगी। तो हम यहाँ पर जो हमारी हेडलाइन है उसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। और यहाँ पर हमारा ये मैसेज का है तो इसको मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करके सेंड मैसेज नाउ। अब अगर इसका हम प्रीव्यू देखते हैं तो आप यहाँ पर प्रीव्यू देख सकते हैं। सबसे ऊपर हमारी जो प्राइमरी टेक्स्ट है वो दिखाई दे रहा है, उसके बाद में हमारी फ़ोटो या फिर वीडियो आएगी और यहाँ पर हमारा मैसेंजर का आएगा E M I available now, send message now. तो यहाँ पर नाउ मैंने दो बार रिपीट कर दिया तो इसको मैं रिमूव कर देता हूँ और सेंड मैसेज हमारा बटन आप देख सकते हैं।
तो इसको मैं थोड़ा सा चेंज करता हूँ ताकि हमारा जो अट्रैक्टिव दिखे। अब हम देख सकते हैं, अब जो कंप्लीट जो हेडलाइन है वो भी यहाँ पर दिखाई दे रही है, क्योंकि यहाँ पर लिमिटेड स्पेस होता है, इस चीज़ का भी आपको काफ़ी ध्यान रखना पड़ेगा। अब हम वापस ऊपर आते हैं, हेडलाइन हमने डाली, हेडलाइन के नीचे हम स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर हमें ऑप्शन देता है कॉल टू एक्शन का, यानी कि हमें जो मैसेज है, जो कॉल टू एक्शन बटन है वो क्या दिखाई देगा, सेंड, सेंड मैसेज का, ऑर्डर नाउ का, लर्न मोर का, गेट कोड का, गेट ऑफर का, आप काफ़ी यहाँ पर अलग-अलग सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर फिलहाल के लिए मैं सेंड मैसेज का ही रखता हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग ट्राई करके देख सकते हैं। अगर आपका कोर्स है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं लर्न मोर, या फिर साइन अप कर सकते हैं आप। अगर आपका ईमेल का न्यूज़ लेटर है, या फिर हम मैसेंजर के अंदर ही मान लीजिए किसी को हम मैसेंजर के अंदर ही सब्सक्राइब करवा रहे हैं चैट बोट के लिए, तो हम सब्सक्राइब का बटन भी यूज़ कर सकते हैं। अगर हम कोई मीटिंग वगैरह बुक करवा रहे हैं तो हम बुक नाउ का ऑप्शन भी यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे अलग-अलग ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल हैं। स्क्रॉल करते हैं हम, उसके बाद में हमें मैसेज की टेम्पलेट यूज़ करना ज़रूरी है, जो कि जब भी यूज़र क्लिक करेगा सेंड मैसेज के ऊपर, जो ऑडियंस है हमारी क्लिक करेगी सेंड मैसेज के ऊपर, तब उनके सामने एक मैसेज के जो फॉर्मेट है, एक मैसेंजर के अंदर जब भी वो ओपन होगा तो उनके सामने एक फॉर्मेट ओपन होगा, जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग के अंदर आपको दिखाया था। अब हम नीचे स्क्रॉल करते हैं, क्रिएट न्यू के ऊपर क्लिक करना है हमें। जो ये एग्जिस्टिंग टेम्पलेट है ये मैंने ऑलरेडी बना रखी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको स्टार्टिंग से न्यू टेम्पलेट बनाना बताता हूँ। क्रिएट न्यू के ऊपर हमें क्लिक करना है। जैसे हम क्रिएट न्यू करेंगे तो यहाँ पर जो हमारी टेम्पलेट है वो एक डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट यहाँ पर आ जाती है। अब सबसे ऊपर हम यहाँ पर आप कंटेंट देख सकते हैं, उसके साथ ही आप देख सकते हैं एडवांस का। तो दोनों ऑप्शन को यहाँ पर हम देखने वाले हैं। सबसे पहले वेलकम मैसेज के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। जैसा नाम से ही हमें पता लग रहा है कि यहाँ पर एक वेलकम मैसेज आएगा, तो यहाँ पर आप अपना वेलकम मैसेज डाल सकते हैं। नेम कैसे आएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक इमोजी का सिंबल है, उसके साथ में आपको एक आइकन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर हम full name, first name, page, जो भी नेम हमें डालना है, जैसे कि हम यहाँ पर डाल देते हैं, तो यहाँ पर ये नेम आ जाएगा, यानी कि जहाँ जहाँ पर कर्सर होगा हमारा वहाँ पर हम ऐड कर सकते हैं। तो इसको मैं हटा देता हूँ। उसके बाद में हमें क्वेश्चन सेलेक्ट करने हैं, यानी कि जो भी हमारे क्वेश्चन होंगे उनको हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। Want to get started, yes no, यानी कि जब भी user want to get started यहाँ पर एक मैसेज उनको दिखाई देगा। अगर वो यस के ऊपर क्लिक करता है तो वो हम उसके पास में नेक्स्ट क्वेश्चन चला जाएगा। अगर डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, यानी कि वो हमारे लीड है ही नहीं, तो उसके पास में एक दूसरा मैसेज चला जाएगा जिसके अंदर हम अपना मैनुअली कोई भी चीज़ें हम डाल सकते हैं। उसके बाद में हम कस्टमर से उसकी सिटी पूछ सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप खुद अलग से कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप ऐड क्वेश्चन के ऊपर क्लिक करेंगे और जैसे कि मान लीजिए मैं फ़ोन नंबर पूछना चाहता हूँ, हम फ़ोन नंबर ले सकते हैं। इसके साथ ही हम ऐड क्वेश्चन के ऊपर email address आप ले सकते हैं या फिर एड्रेस आप उनसे पूछ सकते हैं। अगर जैसे मान लीजिए हम सोलर के लिए रन करते हैं तो हम एड्रेस वगैरह भी उनसे पूछ सकते हैं।
इसके साथ ही हम जेंडर, ये काफ़ी इन्फॉर्मेशन है, जॉब टाइटल हम पूछ सकते हैं, कंपनी का नेम है, या फिर कस्टम क्वेश्चन का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर मिलेगा। सबसे नीचे आप देख सकते हैं कस्टम क्वेश्चन का, जो कि मैंने पूछा था, आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा कस्टम क्वेश्चन था, यानी कि वो कितने किलोवाट के सोलर पैनल लगवाना चाहता है, या फिर वो कितने जो घर है कितने रुपए तक का वो घर इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, वो चीज़ें भी हम यहाँ पर कर सकते हैं अगर आप रियल इस्टेट के लिए करते हैं। ये आपको अपनी इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग ये सारी चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी। उसके बाद में यहाँ पर हमने सारी, हमने क्या किया, जो हमारा जो लीड जो प्रोसेस है, यानी कि हमारे पास में फ़ोन नंबर आ गया या फिर हमें कोई भी एक ऐसी कॉन्टैक्ट डिटेल हमारे पास में आ जाती है जिसको हम लीड काउंट करेंगे, यानी कि जिसके थ्रू हम कस्टमर को दोबारा कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने फ़ोन नंबर कलेक्ट कर लिया, हमारे पास में लीड आ चुकी है। अब उसके पास में कंप्लीटेशन का मैसेज आएगा, यानी कि उसने कंप्लीट फॉर्म जो भी हम क्वेश्चन पूछ रहे थे उस प्रोसेस को कंप्लीट कर दिया, तो उसके पास में एक जो जो एक मैसेज है वो यहाँ पर जाएगा, thanks for answering our all questions. इसको आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, या फिर जैसे कि मैं thanks की जगह यहाँ पर नाम डाल देता हूँ, thanks, और यहाँ पर हम नाम डाल देते हैं, thanks Parvinder for answering our all questions. तो इससे क्या होगा कि कस्टमर थोड़ा सा स्पेशल फील करेगा, एक पर्सनलाइज मैसेज आएगा। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, कोई हम अटैचमेंट भेज सकते हैं या फिर हम आ, कोई कॉल टू एक्शन बटन लगा सकते हैं कि वे-, website के ऊपर वो यूज़र चला जाए। तो यहाँ पर हम कॉल टू एक्शन बटन लगा सकते हैं और website के ऊपर यूज़र चला जाएगा। तो फिलहाल के लिए मैं यहाँ पर नन यूज़ करता हूँ। हम स्क्रॉल करते हैं, स्टार्टिंग के अंदर हमने देखा था डिस्क्वालिफिकेशन मैसेज, दो ऑप्शन हमने यूज़र को दिए, येस और नो। वहाँ पर आप और भी अलग ऑप्शन दे सकते हैं अपने चॉइस के अकॉर्डिंग। यहाँ पर आप कोई भी चीज़ें पूछ सकते हैं, तो ये आपकी चॉइस है, आपकी इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग। जैसे कि आप कब घर लेना चाहते हैं, ये चीज़ भी आप यहाँ पर पूछ सकते हैं, within next month, within one week, जो भी आपको यहाँ पर ऑप्शन सेलेक्ट करने हैं। तो यहाँ पर हमारा डिस्क्वालिफिकेशन, जैसे यूज़र नोट now के ऊपर क्लिक करेगा तो उसके पास में एक डिस्क्वालिफिकेशन का मैसेज चला जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पर हम डिस्क्वालिफिकेशन का जो मैसेज है वो हम डाल सकते हैं कि आपको फ़िलहाल में रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन आगे के लिए आप हमें अपना नंबर दे सकते हैं या फिर आप हमारा नंबर सेव कर सकते हैं। कुछ इस टाइप का मैसेज हम यहाँ पर डाल सकते हैं। बाकी आप अपने जो रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। प्राइवेसी पॉलिसी के अंदर हम यहाँ पर जो भी आपकी website है उसका लिंक आप डाल सकते हो। आपकी website के ऊपर अगर प्राइवेसी पॉलिसी है तो उसका लिंक आप डाल सकते हो, या फिर आपके पास में अगर ये नहीं है तो आप अपने फेसबुक पेज का लिंक भी डाल सकते हो। और यहाँ पर हम स्क्रॉल करते हैं, हमारा जो फॉर्म है यहाँ पर कंप्लीट हो गया। अब हमारे सामने एक ऑप्शन और आता है, जहाँ ये हमने क्या किया, कंटेंट जो कि हमारे फॉर्म के अंदर यूज़र को दिखेगा वो सारी चीज़ें हमने फिल की। अब आता है एडवांस का ऑप्शन। एडवांस के ऑप्शन के अंदर हम अपना जो नेम है, ऑटोमेटेड चैट टेस्ट वन, इसका मैं नेम डाल देता हूँ। और उसके नीचे हमारा कन्फर्मेशन मैसेज, यानी कि जब भी यूज़र अगर पोज करता है तो उनको एक मैसेज चला जाएगा। इसकी के साथ अगर रिमाइंडर चला जाएगा, अगर मान लीजिए यूज़र जो यूज़र है उसने हमारी ऐड के ऊपर सेंड मैसेज के ऊपर क्लिक किया, दो या तीन क्वेश्चन का उसने आंसर भी दिया, मान लीजिए यस के ऊपर क्लिक किया उसने और अपनी सिटी का सिटी का नेम बता दिया, लेकिन उसने अपना फ़ोन नंबर नहीं दिया। तो उसके पास में क्या है कि पाँच मिनट के अंदर ही वो क्या करेंगे, वो हमारा जो मैसेज है, जो एक रिमाइंडर उनके पास में भेज देंगे कि आपने अभी तक अपने जो जो फॉर्म है या फिर जो मैसेंजर के अंदर आपकी कन्वर्सेशन चल रही थी आपने उसको कंप्लीट नहीं किया, उसके पास में एक मैसेज चला जाएगा। तो इसका फ़ायदा ये है कि मान लीजिए कस्टमर ने हमारा ऐड क्लोज भी कर दिया, क्योंकि फेसबुक के अंदर आपने देखा होगा कि हम एक ऐड को अगर खुद हम चाहें तब दोबारा नहीं देख सकते, लेकिन वो सिस्टम के अकॉर्डिंग यानी कि जो एल्गोरिथम है उसके अकॉर्डिंग जो एड टारगेटिंग है उनके अकॉर्डिंग हमें दोबारा दिख सकता है। लेकिन अगर हम किसी ऐड को खुद चाहें तो फेसबुक की फीड के अंदर अपनी मर्जी से उसको देखना काफ़ी मुश्किल होता है। तो यहाँ पर क्या होगा कि अगर मान लीजिए यूज़र ने हमारे जो ऐड है उसको क्लोज़ कर दिया, मैसेंजर से भी उसने एग्जिट कर दिया, तो फ़ायदा यह है कि दोबारा दोबारा उसके पास में एक मैसेज चला जाएगा, जिससे कि हमें लीड दोबारा आने के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं। अगर यूज़र चला भी जाता है फिर भी हो सकता है कि वो दोबारा हमारे फॉर्म नोटिफिकेशन को देख के वो कंप्लीट कर दे। जैसा कि हम नोटिफिकेशन को देख के हम भी काफ़ी अलग-अलग एप्लीकेशन को ओपन करते हैं या फिर रिप्लाई करते हैं। तो अब ये सारे ऑप्शन हमने देखे कंटेंट और एडवांस के। अब हमारी जो फील्ड है, जो हमारा फॉर्म है, या फिर इसको मैं फॉर्म नहीं कहूँगा, जो हमारी ऑटोमेटेड चैट की टेम्पलेट है वो यहाँ पर बन चुकी है। अब हमें क्या करना है, सिंपल सेव और फिनिश के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही हम सेव और फिनिश करेंगे तो ये हमारी सेव हो जाएगी और यूज़र को दिखने के लिए हमारी ये जो टेम्पलेट है ये यहाँ पर रेडी हो चुकी है। अब हमें नीचे स्क्रॉल करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑटोमेटेड चैट टेस्ट वन ये हमारी बन चुकी है। स्क्रॉल करके आते हैं हम यहाँ पर और ट्रैकिंग हमें नहीं करनी है क्योंकि फेसबुक के अंदर ऑटोमेटिक इसके लिए ट्रैकिंग हो रही है, क्योंकि हमारे वेबसाइट के ऊपर भी हम इवेंट नहीं ले जा रहे, ना ही एप्लीकेशन के ऊपर। तो हमारी जो ऐड है वो यहाँ पर बन चुकी है। अब हम ऊपर स्क्रॉल करते हैं, प्रीव्यू देखने के लिए आप एडवांस प्रीव्यू में जा सकते हैं या फिर आप शेयर के ऊपर क्लिक करके और सेंड नोटिफिकेशन टू फेसबुक कर देंगे तो आपकी एप्लीकेशन के अंदर भी जो फेसबुक की एप्लीकेशन है उसके अंदर एक नोटिफिकेशन चला जाएगा और उस नोटिफिकेशन के ऊपर अगर आप क्लिक करते हैं तो आपका ये ऐड है, आपको एक लाइव प्रीव्यू ओपन हो जाएगा और वहाँ पर मैसेंजर भी काम करेगा। जैसे आप सेंड मैसेज के ऊपर क्लिक करोगे तो एक कंप्लीट प्रीव्यू वो आप वहाँ से देख सकते हैं। इसी के साथ आप लिंक के साथ में भी शेयर कर सकते हैं। जैसे कि मैंने ये लिंक बनाया और इसको मैं थर्टी डेज़ के लिए शेयर करता हूँ। इसको हम ओपन करते हैं या फिर कॉपी करके आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही हम ओपन करेंगे तो ये आप ये देखिए यहाँ पर जो हमारा ऐड का प्रीव्यू है वो यहाँ पर आ जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये हमारे ऐड के प्रीव्यू हैं वो यहाँ पर आ चुके हैं। लोड होने में थोड़ा सा टाइम यहाँ पर लग रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं।
तो जो हमारा ऐड है अलग-अलग प्लेसमेंट में ऐसे दिखाई देगा। अब हमारा ऐड जो है वो बन चुका है। हमें सिंपल पब्लिश बटन के ऊपर क्लिक करना है। अगर आप फर्स्ट टाइम ऐड बना रहे हैं तो आपको पेमेंट ऐड करने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपने ऑलरेडी पेमेंट ऐड कर रखी है तो जैसे ही आप पब्लिश बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पेमेंट ऐड करनी पड़ेगी। अगर आपने ऑलरेडी कर रखी है तो आपको सिंपल पब्लिश बटन के ऊपर क्लिक करना है और जैसे ही आप पब्लिश बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो हमारा ऐड है वो यहाँ पर बन जाएगा और पब्लिश हो जाएगा। अगर आपको पेमेंट ऐड करनी है तो आप यहाँ पर जो ये तीन लाइन है यानी कि ऑल टूल्स का जो आइकन है इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको बिलिंग की डिटेल मिल जाएगी। सारे ऑप्शंस जो हैं आपको यहाँ पर मिलेंगे, बिलिंग की डिटेल आपको मिल जाएगी। इसी के साथ अगर आपको कैंपेन की परफॉर्मेंस चेक करनी है तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपका कैंपेन की परफॉर्मेंस कैसी चल रही है। अगर आप फेसबुक एड्स के बारे में और ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं या फिर एड्स को आप कैसे मॉनिटर करेंगे, इन चीज़ों के बारे में आप ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं, एड्स मैनेजर को देखना चाहते हैं कि जो सारे ये इतने सारे ऑप्शन कैसे कहाँ पर काम आएंगे, तो उसके लिए जो एड्स मैनेजर की जो डैशबोर्ड की वीडियो है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिलेगा। इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपका कोई भी सुझाव है, सजेशन है या फिर कोई चीज़ें आपको समझ में नहीं आती हैं तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइए। मैं मिलता हूं आपसे ऐसी ही किसी और नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए धन्यवाद।